DENOTING DUTY, ये बहुत टफ है, ये बहुत ज़्यादा टफ है। अब मैं इस बार आईसीएसआई मॉडल को चेक कर रहा था कि शायद इसको हटा दे, पर हटाया नहीं। DENOTING DUTY, लेकिन मैंने इसके ऊपर ना एक क्रांतिकारी चार्ट बनाया। चार्ट बनाते ही ये कॉन्सेप्ट पाँच मिनट का रह गया, लेकिन आपको पहले ये समझना पड़ेगा कि ये टफ है। चलिए, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पांच लाइन, छह लाइन, सात लाइन, आठ लाइन, नौ लाइन, नौ लाइन पढ़ डालो जोर जोर से, चिल्ला चिल्ला के। नौ लाइन है, जल्दी से पढ़ जाओ। और जो बच्चा इसका इंटरप्रिटेशन बता देगा उसको मेरी तरफ से गिफ्ट मिलेगा, अगर पिछले बैच में ना पढ़ा हो तो। नहीं नहीं, पढ़ना पड़ेगा। बहुत बच्चे को मैं देख रहा हूँ ये सोच रहे हैं कि सर जब पढ़ाएंगे तो हम समझ लेंगे, ऐसे नहीं काम चलेगा। पढ़ना तो आपको पड़ेगा, क्योंकि लैंग्वेज यही है, एग्जाम में इसी को याद करके लिखना पड़ेगा। ये बिना फुल स्टॉप के पांच छह लाइन चला दिया है ये, वो तो मैंने काफी बोल्ड किया है। आप आज बुक ले लेना, ठीक है? बुक में टिक लगाते हैं। आपकी एक फ्रेंड भी तो आती है आपके साथ, वो कहाँ रह गई? अच्छा, कॉलेज। क्या नाम है आपका? नाम भूल जाता हूँ। प्रियांशी। सबके दोस्त को जानता हूँ मैं। हम्म, क्या हमारा दोस्त लेने आता है फिर क्लास के बाद बाइक लेके आता है ऐसा कोई? तो कोई इज्जत नहीं तुम लोग, अब पैदल ही जाते हो यहाँ से। कॉलेज वॉलेज के बाहर तो मैं देखता हूँ लोग आते हैं। अच्छा, वो कॉलेज है, ये कोचिंग है, वो भी cs का। चलो अब मैं जल्दी से करा दूं, सर आ गए हैं, बस पांच मिनट में खत्म करा रहा हूँ, ठीक है? खुशहाली जो दौड़ गई सबकी कि अब हमें इनसे मुक्ति, इनके साम्राज्य से मुक्ति मिलेगी। चलिए, अरे जल्दी से ये पढ़ लिया। अरे ब्रेक मिल जाएगा, बाप रे, तो, तो आपस में ब्रेक कहाँ गया भाई? ये तो ऐसे ढूंढ रहा है जैसे कुछ गायब हो गया हो लाइफ से। ब्रेक। DENOTING DUTY पढ़ लिया तुम लोगों ने। लैंग्वेज बहुत खराब है, काफी टफ लैंग्वेज है, लेकिन अब इसके ऊपर एक चार्ट बनाऊंगा, तुम्हारा काम इतने ही देर में खत्म। ये लो, इस चार्ट को बनाने में बहुत टाइम लगा था मुझे, क्या ये बनाने में बहुत टाइम लगा था।
आइए, ऐसा नहीं है, ध्यान से सुनो। DENOTING DUTY में होता क्या है, इधर देखिए, हाँ जी सारे बच्चे देखो, इससे समझना। मान लो कि ये एक डॉक्यूमेंट है, ठीक है। एक्चुअली यहाँ पर दो इंस्ट्रूमेंट दिखाई दे रहे हैं, एक इंस्ट्रूमेंट प्लेन पेपर है और एक इंस्ट्रूमेंट स्टैम्प पेपर पे है। अब ध्यान से देखना, तुम लोग जब पढ़े थे इसमें से फर्स्ट किसको बोलोगे आप, इसको। तो first instrument requiring stamp duty of rupees eight, आठ रुपए का स्टैम्प ड्यूटी इस पर लग रहा है, ठीक। अब दूसरा देखो, stamp duty requiring, instrument requiring stamp duty of rupees 92। तो लोग क्या करेगा, सौ रुपए का स्टैम्प पेपर खरीद लेगा। ये देखिए सौ रुपए का स्टैम्प पेपर खरीद लिया। अब सौ रुपए का जब स्टैम्प पेपर खरीदे तुम, तो तुम दोनों का पे किए, इसका भी पे किए और इसका भी पे किए। अब बोलोगे सर हम ऐसा क्यों कर रहे हैं? एक्चुअली हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि सेकेंड इंस्ट्रूमेंट पे हमारा पहला इंस्ट्रूमेंट डिपेंड करता है। मान लो 92 इसका है तो इसका 8 है, अगर इसका 100 होता तो इसका कुछ और होता। उसमें तुम अगर देखोगे तो उसमें लैंग्वेज आया होगा कि स्टैम्प फर्स्ट पे कितना स्टैम्प ड्यूटी लगेगा वो सेकंड पे डिपेंड कर रहा है। कहीं वर्ड आया होगा ऐसा, देखो तो कहाँ पे वर्ड आया है, फर्स्ट लाइन ही है। क्या फर्स्ट लाइन में वर्ड है? मतलब फर्स्ट पे कितना स्टैम्प ड्यूटी लगेगा वो डिपेंड कर रहा है किस पर, सेकंड पे। इसका मतलब पहले सेकंड पे पे होगा और सेकंड पर जो पे होगा उसका कुछ परसेंटेज फर्स्ट पे पे होगा। तो लोग क्या करते हैं, कहते हैं ये दो बार पे करने से अच्छा है दोनों का एक ही साथ पे कर देता हूँ। इसका मतलब ये प्रिंसिपल इंस्ट्रूमेंट है और ये सब्सिडरी टाइप का है। मान लो सब्सिडी बोलोगे तो रुपी वन समझने लगोगे, तो सब्सिडी टाइप का बोल रहा हूँ, क्लियर है ना। तो लोगों ने क्या किया, जब 92 इधर देना है, 8 इधर देना, तो 100 का एक ही बार दे देता हूँ। तो 100 का तुमने यहां दे दिया, पर जानते हैं दिक्कत क्या हो गया, इधर देखिए दिक्कत क्या हो गया, इस पर तो स्टैम्प पेपर दिखाई दिया, ये खाली चला गया। नहीं समझ में आया, तुमने फर्स्ट का भी पे किया है, तुमने तो 100 पे किया ना, 100 में 92 ही तो सेकंड का था, 8 तो फर्स्ट का था, लेकिन फर्स्ट पे कोई सबूत नहीं दिख रहा। अरे फर्स्ट तो कोरा कागज ही दिखेगा हर जगह, क्यों? क्योंकि स्टैम्प पेपर 100 रुपए यहां पे किए ना, तो इस पर जो लिखे होगे इसके साथ तो स्टैम्प दिखेगा, लेकिन फर्स्ट वाले का भी तुमने 8 रुपया इस पर दिया, ये फर्स्ट वाले पे नहीं दिख रहा, क्योंकि फर्स्ट वाला तो खाली जा रहा है, ब्लैंक जा रहा, नहीं समझ में आ रहा है। अब देखो तुम्हारे साथ दिक्कत कब होगा, दिक्कत तब होगा जब तुम इसको अकेले कहीं लेके जाओगे। देखो दोनों को साथ साथ लेके जाओगे तो प्रूफ करना आसान होगा, लेकिन अकेले कहीं लेके गए फर्स्ट को तो, तो मुश्किल है, क्योंकि अकेले लेके गए तो फर्स्ट ब्लैंक दिखेगा, अब ब्लैंक दिखेगा और उसका साथ देने के लिए सेकंड उसके साथ नहीं होगा। इसका मतलब तुम्हारे साथ दिक्कत क्या होगा, दोनों को साथ में लेके जाना पड़ेगा। ये भी प्रॉब्लम उसमें बताया गया होगा, और DENOTING DUTY दे के उसने लास्ट में लिखा होगा कि ये प्रॉब्लम से आप बच जाएंगे, दोनों को साथ में लेके जाने की जरूरत नहीं है। अब देखो कैसे क्या होगा, तो सुनो। अब, अब आप क्या करना, फर्स्ट पे बस एक काम करना, सुनो, एक बार आप कलेक्टर ऑफ स्टैम्प के पास ले जाइए, लिखा है कलेक्टर ऑफ स्टैम्प, देखिए नहीं रहा कोई, एक बार किसके ऑफिस में ले जाइए, कलेक्टर ऑफ स्टैम्प में ले जाइए, दोनों प्रोड्यूस कीजिए और बोलिए साहब दुनिया नहीं समझ पा रही पर आप तो समझ रहे हो सर, आपका 92 मैंने इसका दिया है सर और 8 इसका दिया है, सब तब मिला के ना 100 हुआ सर, तो मैंने दोनों पे स्टैम्प ड्यूटी पे किया है, पर साहब सेकंड पे तो दिखता है, फर्स्ट मेरा खाली चला जाता है, तो साहब हम चाहते हैं कि फर्स्ट पे ना आप एक सरकारी स्टैंप लगा दो DENOTING DUTY का। ये देखो यहाँ पे एक DENOTING DUTY क्या लगवा दे रहा हूं, स्टैंप। ये देखो कलेक्टर क्या मार दिया, DENOTING DUTY का स्टैंप। स्टैंप लगते ही अब अगर तुम पहला भी अकेले लेके जाओगे और लोग देखेंगे DENOTING DUTY का स्टैंप लगा है तो समझ जाएंगे अच्छा इसका स्टैंप ड्यूटी कहीं और पे हुआ हुआ है, क्योंकि अगर कहीं और पे ना हुआ होता तो फिर collector of stamp DENOTING DUTY का स्टैंप लगाता ही नहीं। तो याद रखना DENOTING DUTY का स्टैंप लगने का मतलब है कि उसका स्टैंप ड्यूटी कहीं और पे हो चुका है और ये इंस्ट्रूमेंट भी क्या है, प्रॉपरली स्टैम्प्ड है। ये समझ में आया कि नहीं आया पहले बताइए आप, लेकिन लैंग्वेज उसका बड़ा अजीब था। ये समझ में आया? किसी बच्चे को नहीं समझ में आया तो पूछ लो मेरे से, नहीं तो व्हाट्सएप पे पूछते हो तुम लोग रात में 12 बजे, सर DENOTING DUTY एक्सप्लेन कर दीजिए, मतलब व्हाट्सएप पे एक्सप्लेन करूंगा, व्हाट्सएप पे एक्सप्लेन कर देगा कोई आदमी कुछ भी। तो जो भी पूछना है यहां पूछिए, यस नो का क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं व्हाट्सएप पे। कोई बच्चा बोले एक्सप्लेन इन डिटेल, अब बताइए व्हाट्सएप पे मैं क्या करूं, वीडियो बना के भेजूंगा उसको, और भी रात में 12-1 बजे, बताइए रात में 12-1 बजे आदमी नींद में, हेलो DENOTING DUTY, दिक्कत नहीं हो जाएगा? पहले DENOTING DUTY समझ में आया, मैं फिर से बोल रहा हूं, चलो स्पीड में बोलते हैं, चलो तुम लोग ये लैंग्वेज बोलना स्टार्ट करना। सर दो इंस्ट्रूमेंट है, लेकिन दो, हाँ बोलो, दो इंस्ट्रूमेंट बोलो, दो इंस्ट्रूमेंट है, पर पहला इंस्ट्रूमेंट का स्टैम्प ड्यूटी कितना होगा वो दूसरे पर डिपेंड कर रहा है, तो इसलिए पिक्चर में पहला दूसरा आ गया। अब लेकिन लोगों ने क्या किया, दूसरा और पहले का क्या पे कर दिया, कॉन्सोलिडेटेड ड्यूटी। तुमने तो कॉन्सोलिडेटेड ड्यूटी पे कर दिया, लेकिन तुम्हारा पहला जो इंस्ट्रूमेंट है वो तो खाली चला गया। अब खाली चला जाएगा तो हमेशा लोगों को शक होगा, लगता है इस पर स्टैंपिंग नहीं हुई है। तो आप किसके पास जाइए बोलिए, कलेक्टर ऑफ स्टैम्प के पास, दोनों लेके जाइए, उसको समझाइए ये बात और उसको रिक्वेस्ट कीजिए कि सर पहले वाले पे आप क्या मार दीजिए, DENOTING DUTY का स्टैम्प मार दीजिए। DENOTING DUTY का स्टैम्प लगने का मतलब है कि इसका भी स्टैम्प ड्यूटी पे हुआ है, हाँ कहीं और पे हुआ है, कहीं और पे हुआ। तो क्या अब, अब हमेशा दोनों को साथ लेके चलना पड़ेगा या अकेले अकेले लेके जाएंगे तो भी काम चलेगा? मुझे लगता है ये तुम्हें समझ में आ गया। अब मुझे आप ये बताइए, इस लैंग्वेज को ये, ये, ये बना हुआ तुम्हारे बुक में, तो फिर कैसे करोगे? हैं, फाटो लोगे, फाटो। चलो इसमें स्टेप नंबर 1 करा दे रहा हूं, बताओ इसमें स्टेप नंबर 1 क्या आएगा? ये लिखा ही हुआ देखो, स्टेप नंबर 1, स्टेप नंबर 2, ये कौन सा होगा? स्टेप नंबर 3, ये कौन सा होगा? स्टेप नंबर 4। समझ में आ गया? 4 स्टेप में नहीं हो गए काम। स्टेप 4 की आप क्या लगवा दिए, DENOTING DUTY का स्टैंप लगवा दिए, वही है ना, ठीक। 1 2 3 4 कर लिया। अब जल्दी से फोटो खींचो अपने चाइनीज फोन से, अरे चाइनीज फोन नहीं है, Oppo, Vivo, Realme, one plus और क्या क्या है, रेडमी है, ओप्पो है, पोको, पोको भी है, अच्छा भोंको, सॉरी हाँ ठीक है। चलिए हो गया ये क्लियर। कितने स्टेप में होगा? 1 2 3 4। तो 1 2 3 4 क्यों लिखवाया? जब रिवाइज करोगे तो पहले पढ़ोगे स्टेप 1, फिर पढ़ोगे स्टेप 2, फिर पढ़ोगे स्टेप 3, और स्टेप 4 में क्या लगवा देना? DENOTING DUTY का। याद रहेगा? फोटो खींच लिया सबने? हटा रहा हूं मैं, फोटो खींच लिया? किसी को कोई दिक्कत है तो पूछ लो अभी के अभी, यहीं के यहीं। नहीं पूछना है मैं आगे बढ़ रहा हूं, मैं तुम्हारा लाइन बाय लाइन टैली करा दे रहा हूं। आ जाओ बस जल्दी स्पीड में। कौन सा सेक्शन नंबर है ये? और ये यार 5 स्टार रेटिंग नहीं दी, एग्जाम में आएगा ही आएगा, हर दूसरे एग्जाम में आ रहा है ये जी, हर दूसरे एग्जाम में आ रहा है, पिछले एग्जाम में नहीं आया था, इस बार आएगा। आओ, where the duty with which an instrument is chargeable. पहले मुझे बताइए ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट है, 1 और 2? ये मैं प्रिंसिपल है या सब्सिडरी है? भाई सब्सिडरी है, लिखो ये है सब्सिडियरी, लिखो जल्दी, लिखा subsidiary. Where the duty with which an instrument is chargeable और इट इज एग्जेम्पशन, मतलब ड्यूटी लगेगा कि नहीं, अ, लगेगा तो कितना लगेगा, वो डिपेंड किस पर कर रहा है, in any manner upon the duty actually paid in respect of another instrument, another principal है। नहीं समझ में आया लोगों को। अच्छा पीएल होगा ना यहाँ पे, ठीक है, प्रिंसिपल इंस्ट्रूमेंट लिख दिया। The payment of such last mention duty shall if application is made in writing to the collector of stamp for that purpose and on production of both. क्या तुमको कलेक्टर के सामने दोनों लेके जाना पड़ेगा? अरे एक बार तो दोनों लेके जाना पड़ेगा, है ना। द बी डिनोटेड, फिर कलेक्टर क्या कर देगा, DENOTING DUTY का क्या मार देगा, स्टैम्प मार देगा। किसके ऊपर मार देगा? फर्स्ट मेंशन। और फर्स्ट मेंशन हमारा कौन है? सब्सिडरी। अरे इस सेक्शन में पहले बार किसका नाम लिया गया? सब्सिडरी। तो सब्सिडी पे स्टैम्प लगवाया था मैंने, क्योंकि सब्सिडी तो ब्लैंक जा रहा था। नहीं समझ में आए लो। जो बच्चा ऐसे ऐसे टिक नहीं लगाया ना उसको बाद में दिक्कत आएगा। और अगर मेरे से कोई पूछा रात 12 बजे व्हाट्सएप पे, तो तुम देखना इमोजी कैसा भेजता हूँ, समझ में आ गया? लाल लाल इमोजी भेजूंगा, ठीक है। ऐसे ऐसे किया, ऐसे ऐसे गोल गोल किया, ऐसे, ठीक है। उसके बाद मैंने बता ही दिया। अच्छा बताइए DENOTING DUTY का ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव मतलब बेनिफिट। बेनिफिट तो कोई लिखेगा नहीं, सब समझदार सब है क्लास में। बेनिफिट क्या है? टू स्पेयर। स्पेयर का मतलब छुट्टी मिलना, स्पेयर का मतलब छुट्टी मिलना, छुट्टी मतलब इस झंझट से मुक्त हो गया। स्पेयर का मतलब मुक्त होना होता है ना। Spare parties of an instrument from the inconvenience of having to produce the original भी और प्रिंसिपल भी। मतलब सुनिए, ओरिजिनल प्रिंसिपल मतलब जब भी हम लेके जा रहे हैं सब्सिडरी तो साथ में किसको लेके जा रहे हैं? प्रिंसिपल को। अब आप सीधा सब्सिडरी भी लेके चले जाओ, फर्क पड़ता नहीं है, क्योंकि क्या लगा हुआ है? DENOTING DUTY का स्टैंप लगा हुआ है। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? तो मुझे लगता है ये आपको अच्छे से समझ में आ गया। तो।